इस वक्त इतनी बेवाफाईयां कर रही है, इतनी बेवाफाईयां कर रही है, जितनी नरंदर मोदी जी अपने पत्री से कर रही है? है कि दी पंद्रा पंद्रा बारा बारा घंटे गारी लेंगे हमारे महुरार में जलसा है हमारे सीता मड़ी में जलसा था हमारे ओलन अब्दिल्ला सालिम कमर चतिरवेदी वही थे उस प्रोगाम का वरगनाईजर मैं था मैं उस प्रोगाम को कराने वाला मैं था मैंने अलाके के लोगों से कहा कि यह जिम्मादारियां जो है मेरे कंदे से Mickey Gest जा दीए पैसा मेरे ही निन में さब हैं बैट कर दीजे शोरा के परिर को लेकिन यह जिम्मादारी मैं नहीं आ पा हूं numéro तो अनों ने कहा कि बाई पलेन आ जाई जाए हैगी नहीं लेकिन किसी तरह से पहुचे पहुचने के बाद रात में अभी सुपॉल में था शोशल मीडिया प्रीस मीडिया इलक्टरिनिक मीडिया के जरिया आपको पता चला होगा बहुत मुरा मजमा और वहां से साथ घंटा मसलसल फोर वीलर में बैटकर यहां तक आया हूँ जिसमें मौलाना अब्दुल्ला सालिम कमर चुतरवेदी खुद ग्राइब करके लेका आए यकीन जाने है जिरे दोस्तों में के हंदोस्तान का एक लोता वो मतर्रिर है जिनके अंदर मैंने ये क्वा बरे परे पंडिति बहा पंडित की बात मैं बता रहा है जिनका सभा लगा करता है मेरे दोस्तों रमाइन और गीता को जब पढ़ने पे आते हैं अंग्रेजी जब बोलने पे आते हैं तो मेरे दोस्तों ऐसा लगता है कि खुदा की ये कोई दूसरी मखम बेशायर आए इस मेरे दोस्तों यकीन जानिये हुआ आपके दर्मियान आएगे हमारे साथ हमारे फिये तरीकत शेक तरीकत हज़रत मौलाना शाह अमद दसर बनारसी खलीफा मसीह लुक्मा जनाब हज़रत मौलाना मसीह लगा खासाब जलाल अबादी भी थे और एक सबसे बड़ी ये बात ब मिलवाओं हमारे मुझीब भाई बोशायरा मीडिया जो माशालला पूरी दुनिया के अंतर आपको दिखा रहे हैं इसलिए मैं आपसे गुदारिश करना चाहता हूँ कि मेरे दोस्तों आपके हराकात और सकनात जो है वो कुछ अच्छे तरह से होने चाहिए खराब नहीं हो हमारे परवेश कौसर ये मौनात भंजन जन बैयार शिबली आजम गड़ की सरद्वी से तश्रीफ लाए हैं ये बिर्गेडिय रुस्मान की घर्दी है जिसके बारे में अल्यामा सुहेल इक्षेर कहा था कि इस फित्वे आजम गड़ पो फैजान एक तचली है जो जर्रा यहां से उठता है वो नए रियास्ब होता है मैं मजबूर था कि कमेटी के लोग मुझे यहां जल्द क्यों नहीं रा रहे थे लेकिन परवेश कौसर साब में जो कलाब परहा जिस धिन को उसने निभाया जो तरन्म से खुदाने उसको नवाजा है आवाज के अंदर सोज भ पास ऐसा नहीं होगा मुझे शकीर साब बैठे हुए है कि मेरा नमबर जल्दी आ जाना चाहिए शेख साब भी फर्मा रहे थे कि मुझे शकीर साब के बार उनकी तक्रीम के बार इंशालला दस्तार बंदी फिर उसके बास संगे बुनियाद उनके बाद इंशालला आपके च्तरुबी दी आपके हवाले होंगे लेकिन मुझे भी अजाज़त दिजिए कि एक आध शेर मैं आपको दाग दुंख दुंख अगर आप अजाज़त देंगे तब तब कितने हचाराँ ते दोनों हाथों को उठा के बताएं माशाला है एक मादा दोनों हाथों को नभी के नाप पन लह राके बेंदीए सुभान लाह एक मादा और बोले छहेंदे सुभान लाह माशाला Chapel एक शेयर पर ताहूं देखे हज़राँ दरे रसूल हुए हमने बड़े बड़े देखे गुलाम बनते हैं कैसे खड़े खड़े देखे इधर के लग लग खामुश बैटे हैं जैसे लग लग रखे हैं अब भी लग रहा कि कोई और लखे हैं थोड़ी देखे उसको निकाली है सुभान अल्ला बोल दीजेगा उसके बाद फिर रख लीजेगा मैं कुछ नहीं काओंगा हमारे मौलारा अहमद लुसेवी साथ जिर्दार नार घाजी पुरी यूपी फरमाते हैं कि नमाज में बोलना हराम है जलसे में ना बोलना तो आप बोलेंगे तो अच्छा लगेगा थोड़ा साथ आप बोलते हैं तो अच्छा लगता है अब लगता कि हम जिन्दों के दर्मियान है नहीं तो पता नहीं या काबिरीन वाब बड़े हाफिज और मैं कराम या बैठे कब नमाज जनाजा कि ये लोग नियत कर ले कौन जानता है तो लहादा आप थोड़ा बोलेंगे दिन लोगों को लगेगा कि आप कि अंदा है आप हया से हैं इनको जगा देजिए लम्मा लेट लेट रीस वेटा तकिया मना देटे तवारे लिए ये थोड़ तकिया देजी इनको ठीक सी दरे रसूल के हमने बड़े भड़े देखे अरे खुलाम बनते हैं कैसे खड़े खड़े देखे अरे अजब है विश्ट जो किमार उठ नहीं सकता अरे वो चाहता है मदीना पड़े पड़े देखे अजब है विश्ट जो किमार उठ नहीं सकता वो चाहता है कि मदीना पड़े पड़े देखे एक शेर और दाखता हूँ और उसी शेर की संजीत के अदर अपने मुकर्रिरे खास नौजवारों की दिन की धरकन जराब हदर है ये देखिए बाई साब को मालूम है कि एना उनसर को भी नाम दिया जाता है अपना लेके आए कि कोई दूसरे का लेके आए हैं दर आता कभी कभी बड़े आदमी जो अल्ला ताला किसी को दौलत तो सर्वत से नौजवासता है तो वो साथ में आदमी को रखता है अगर किसी कुछ देना हो तो काता है दो उसको सवर रुपिया तो कुछ लोग जलसें में यहां पके नवाबी दिखाने आ जाते हैं मेरे दोस्तों इनके आने के बाद आदमी ने सच कहा है या जूट कहा है अब एक शेर पढ़ने के आप एजाज़त देदे मैं पढ़ता हूँ निगाहों को मेरी सरकार के दालान तक ले चल अब यह ततने एक इसान लोग बैठे हुए है मुझे मालूँ है कि आप उस धर्दी से तालुक रखते हैं का सीना भाड़के अपने हिस्से का रिस्ट निकालने का हुनर जानते हैं मैं एक शेर कहा करता हूँ अपने गाउं की रस्में निभा के सोते हैं मेरे एक दोस्त का शेर के अलिफ चले के या तक इसानला थोड़ा साथ निभा के सोते हैं गरीब लोग चटाई बिचा के सोते हैं इन्हें कुबूल नहीं है हराम का बिस्तर ये अपने हाथ को तक्या बना के सोते हैं इन्हें कुबूल नहीं है हराम का बिस्तर ये अपने हाथ को तक्या बना के सोते हैं अरे तुम्हारे शेर वे कितने खरीब के बच्चे सड़कते आज भी पेपर बिचा के सोते हैं है की नहीं तो इस संदाब उनके बाद इन्शालला जनाब हजब मौह मुप्ति शकीर साब आपके हवाले होंगे के निगाह होंगे सरकार के दालान तक ले चल मुकदर फिर मुझे अयूब के मिहमान तक ले चल अरे मेरे रोज़े वहाई तार करने की तमना कर अरे कभी तो मस्जिद नबवी के दस्दर खान तक ले चल मेरे रोज़े वहाई तार करने की तमना कर कभी तो मस्जिद नबवी के दस्दर खान तक ले चल मैं नहायती अद्बोह इतराम के साथ आपके चहीदे मुकर्रिर जनाब हदब मौलाना मुद्दी शकीर साथ आसमी तामत बरकात मत्तजिल लाहली से बुदारिश कर रहा हूँ जो पत्ता की सरजमी ते तश्रीब लाहें के हदब तश्रीब लाहें और अपने खिताब नायाब से हम सामाइन को नवाजें बिस्मि लखनी रहीम अल्हंदो लिल्व रभि रालमीन वस्वलात व स्लाम उल्हाइदि ल्र्म उल्यों कि अर्म्सलीन वाल आ आल ही अजमाईन से अमाजद। आईजु बिल्हि मिन श्यूटानी र्रजीम बिसमिल्हि रुछमानी रुछीम या ऐयुह उल्दीन आमन अधुलू फिस्तिलम काफ़व सदक ल्लाहु राजीम है कमाल रुटबे मुस्तफा बल्गल्लाब कमालेही है कमाल रुटबे मुस्तफा बलग अलाब कमाल ही ये असर है के जमाल का कसफद बुजा बिजमाल ही है कमाल रुटबे मुस्तफा बलग अलाब कमाल ही है कमाल रुटबे मुस्तफा बलग अलाब कमाल ही ये असर है के जमाल का कसफद बुजा बिजमाल ही किसी एक आदा की तो बात क्या हसुनत जमी मुखिसा लिही वो खुदा का जिसने पता दिया सल्जु आलिह वालिह रसाई हज़त जिबरील सिद्रा के मका तक है मगर मेराज सर्वर तो मका से ला मका तक है रसाई हज़त जिबरील सिद्रा के मका तक है मगर मेराज सर्वर तो मका से ला मका तक है रसाई हम के आई आरिफ बताओं क्या कहां तक है रसाई हम के आई आरिफ बताओं क्या कहां तक है वहीं तक देख सकता है नजर जिसकी जहां तक है हضرات गिरामी आप हजरात इस बेयारे महबत में पहली बार आने का इत्वाक हुआ है बेगु सराइ जिला के मुखलिफ गाउं में तो बार बार आने का इत्वाक हुआ इसी महीने में गुजसता पांच तारीख को हमारे दोस्त भी मौजूद थे اللہ इन्हें सलामत रखे नजर बद्द से बचाए ये खुसूसी दौा कर रहा हूँ बारहा ये कहा करते हैं कि मैं जेड़ पाउं से पूरे हिंदुस्तान का दौरा करता हूँ लेकिन इनका जेड़ पाउं हमारे दो पाउं से भी ज़्यादा ताकत वर हुआ है आप फ़द्रात पुरी दिल्यम्ई के साथ जारे का मौसम है लेकिन सट सट के बेचे हुए हैं जारा नहीं लग रहा होगा हर एक का बतन हर एक का बतन ही चर्चर है तो इतने लोगों का मजमुवा यहां पर है इन्शालल़् जारा नहीं लगे लगेगा और जारा लगेगा भी तो जिन्दगी भर तो लहाँ में सोते ही है थोड़ी देर अगर कुर्बानी दे दिया कुर्बानी पहले दे दिये बाद में बिर्यानी मिलेगी बहर कैफ अभी चन्द लम्हों के बाद दस्तर बंदी होने वाली है संग मुन्यादी रखा जाने वाला है इसी मुनास्बत से कुछ बाते हैं अल्ला से दौा फरमाईए अभी बहुत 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 नहीं बदलेगी, कलम चलाने से नहीं, कदम बढ़ाने से काम चाम चाम अभी जो मैं बातें आरज करूंगा प्रैक्टिकल अंदाज में, प्रैक्टिकल अंदाज में नम्बर वार, प्वाइट बाई प्वाइट जिकर करूंगा, आप इसको महफूर रखिए, और आगे तक भ बातों को भैलाईए गलत बातों को मत भैलाईए मेरे दोस्त मैंने एक अधिस पर ही रही अब उससे पहले मैंने विए आयत आयत करीमा पर भी या ऐयोह थीन आमन खुलू फिस दिल में काफ़ा इमान वालो एए इमान वालो इसलाम में मकमल कमपिलिट दाखिल हो जाओ मकमल इसलाम में क्या मतलब एक निसाल मैं एक बार टंपू पर बैटा था आटो पर आयक बार बस गाषिकी के पास देखा लिखा अपने शरील का कोई अंग बाहर नहिकाले हिन्दी में देखा अपले वहनी तो अपने शरीर का कोई अंग बाहर नहीं काले क्या मतलब मुकमल कंपिलिट गारी के अंदर रहो ऐसा नहीं के धर अंदर आसा बाहर एक पाउं अंदर एक पाउं बाहर एक हाथ अंदर एक हाथ बाहर नहीं क्यों अगर मुकमल गारी में नहीं रहोगे एक हाथ बाहर निका लोगे बगर से गारी गुलेगी हाथ जैमिज हो जाएगा धर अंदर है सर बाहर है सर पूट जाएगा कम पिलिट गारी के अंदर रहो यहीं पे इस आयत आए करीमा का मतलब बिल्कुल निखर के सामने आ गया अल्लाहु अग्वर यही बात तो कुरान में कहा है इमान वालो कम पिलिट इसलाम में रहो ऐसा ना हो के धर इसलाम में हो असर यहुदियत में हो एक हाथ इसलाम में हो दूसरा हाथ इसायत में हो एक पाउँ इसलाम में हो दूसरा पाउँ गैर मुस्लिमों के धरम नहीं रम खुदिया वाला सिस्टम नहीं चलेगा इस पार या उस पार मुझाहिद भाई के बकावल आधा इधर आधा उर्थ नहीं या तो इस पार हो जाओ या उस पार हो जाओ हम लोग दो कष्टी पे पाउ रखे हुए कुछ इसलाम का ले लिया निकाह ले लिया इसलाम का अजहे ले लिया सलवार उर्थ ले लिया अपने हाँ याद भलत बूलवह रहे है सिस्टम चल रहाए कि नहीं कुछ इधर से कुछ इधर से नहीं मेरे दोस्त मनजिल ज़क पहुँचने के लिए कई चीजें जरूरी हैं एक तो यह कि गारी बिल्प टूटंच हो गारी बिल्प ठीटाक हो बिरेक्षेल नहो ऐसा नहो कि हरं के सिवा पूरी गारी बज रही हो इसा नहो गारी बिल्कुल टूटंच एक बात बात दूसरी चीज़ डराइवर बिल्कुल एक स्पट डराइवर माहिर हो वरना गारी अच्छी है लेकि डराइवर अनारी है मेरे जैसा तो आपको पहुंचावेगा मगर गड़े में दो चीज़ आट इसरी चीज़ सड़क अच्छाफी चीज है गारी बैठने वाला पासेंजर बदमासी नी करते हैं वर नहीं हो सकता है कि गारी भी ठीच डराइवर भी ठीच जरोड भी बिलमुल्ड ठीच चाट लेकिन बैठने वाला बदमासी कर लहा है कि सबस्तोर नकाले हुआ तो वो मनजल नहीं भूचे गाँ पहुचेगा या तो हो सुचल भूचेगा नहीं तो قबरिस्तान पहुचेगा इसी दरा इसलाम मजखन इसलाम ये वह गारी है मजहब इस्लाम वो गारी है सुन्नत मुस्तिफा की सरक पर चल रही है उस गारी को चलाने वाले प्यारे आका जनाब मुहम्मद रसुल्लाह सल्लाह आले लिए सल्लम है रोड में कोई मौर नहीं कोई जोर नहीं कोई जर्किन नहीं बिल्कुल फॉर लाइन नेसलल हाईवे आईये रोड सीधे जन्नत के गेट पहुंचती है ये सरक सीधे जन्नत के गेट पहुंचती है गारी भी ठीक, डराइवर भी ठीक, रोड भी ठीक लेकिन ये बैठने वाला पसंदर बदमासी कर रहा है एक टांग इसलाम में है, दूसरा टांग दूसरे घरम है ये है परिशानी की वज़ाए एक जगा मैंने जुमा की नमाज परहाई जुमा की नमाज हो रही थी एक जनाज़ा बाहर रखा हुआ था जनाज़ा बाहर रखा हुआ था कि जुमा की नमाज के बाद जनाजे की नमाज होगी ऐसा होता है ना अल्ला हुआ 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 कोई और कहता तो साइब मुझे यकीन नहीं होता आंखें पठी की पठी रह गई जुमा की नमाज पढ़ा के जब निकला हूँ तो तक्रीबं 20-30 आदमी रोट पर खड़े रह गए जनाजे के पास नमाज भी नहीं पढ़ा काहे नमाज जनाजा के इंकजार में जो फर्जे के फाया है जो फर्जे के फाया है वो नो छूटे अफर्जे आइन छूटे जाए ये बदमासी है की नहीं ये मार खाने वाली चाल है की नहीं मेरे दोस्त मैंने एक हदीश परही आप क्या बनना चाहते हो नौजवानों से पूछिए क्या बनोगे कोई कहईगा डॉक्चर कोई कहईगा इंगिनियर कोई परोफीसर कोई पाइलिट कुछ कुछ स्कूल में भी पूछा जाता है के बेटा तुम क्या बनना चाहते है उसके जजबात तो जानने के लिए उसका अरादा क्या है बात करने का अधार कार्ड सिर्थ मेरे पास है आप लोगों ने अधार कार्ड से अभी नभी नहीं करवाया है था मुश्री चार अफसंदिया अल्ला के नभी ने चारों में से जो चाहो बन जाओ हो सके तो चारों बन जाओ नहीं तो कोई एक तो जरूर बनो बनो दो बन जाओ तीन बन जाओ असोने पे सुहागा है के चारों बन जाओ लेकिन हाँ पांचवा मत बनना क्या बनो कुन आलिमन आलिम बन जाओ ये रसुल अल्ला की पसंद है आलिम बन जाओ मबारक हो उलमा एकॐन, बहूत मबारक मबारक پहले नंबर पर अल्ला के नभी ने जो अफ़िन जिया था केना नौने लपक के ले लिया बहुत मबारक अभी तक आपका नाम नहीं आया नहीं आ रहा है किले आलिम बन जाओ नंबर दो और मतालिमन या तालिब इल्म बन जाओ ये मदर्सा के तालिब इल्म अभी दसार बन्दी होने वाली है इन्हें भी मबारक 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 बहुत मबारक इन्हों नहीं नमबर ने लिया तालिब इल्म बन्दी अभी तक आपका नाम नहीं आया देखिएगा आ रहा है कि ने आलिम बन जाओ मबारक हो अलमे किराम या तालिम बन जाओ मदारिस के तलबा तुम्हें बहुत बहुत मुबारक और मुस्तमियान या उलमा की बात अमल के जज़बे से सुनने वाले बन जाओ नम आया आपका आगे आपका अर्ट इसरे ही नमबर पेसे ही लेकिन आया को अलमा की बात सुनने वाले लेकिन हाँ अमल के जज़बे से आप लोग अमल के ज़बे से सुन रहें कि नहीं चलिए आपको भी मुबारक मुबारक बहुत बहुत मुबारक आलिम बन जाओ अगर आलिम नहीं बन सके तालिम भी नहीं बन सके अगर आलिम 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 नही कि नहीं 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 बड़े बड़े बस फुसे अंदाज में बोल रहे हैं अलमा से आप महबत करते हैं कि नहीं अजी महबत नहीं करते हैं कि जारे में काहे के लिए सुन रहे हैं जारे में ठुटू ठुटू के जो सुन रहे हैं ये तो महबती का चंबुक है जो कीछ लाया है या उल्मा से महबत करने वाले बन जाओ लीजिए जवल डवलाप ले लिए तीसरा और चाथा आलिम बन जाओ, तालिम बन जाओ, उलमा की बाद सुनने वाले बन जाओ, ये उलमा से महबत करने वाले बन जाओ, वाला तकुन खामिसन, खबरदार, खबरदार, होश्यार, साबधान, पांचवा मत बन, पांचवा मत बन, पांचवा मत बन, पतह लिगा वरना हलाक हो रिसुल्ला के सुप्रीम कोट से ये जज्जमेंट बे दिया गया है कि जो इन चारों में से कुछ भी नहीं है पांचवां है वो हलाक हो जाएगा वो कौन है पांचवां पांचवां कौन? वो है अलमा से गुस्मानी रखने वाले अलमा से नफरत रखने वाले जी यही फांचवां गुरूब है आज परिंट मेडिया, इलेक्ट्रोनिक मेडिया सोशल मेडिया मेडिया वाले आए हुए मैं खुल के बात कर रहा हूं आज मेडिया वालों ने ठेका ले रखा है किस मात का आप का कनेश़्ं खलमा से कर दिया दिया इल्ला मासला कुछ मेडिया वाले हैं जिने अल्ला जजाए खेर खेर है उन्हीं में से एक वो हैं जो जिनको लाएं है उल्मा से आपका संपर्क न रहे आप नेट्रवार के एरिया से बाहर चले जब उल्मा से नफरत करेंगे उल्मा से दुस्मनी करेंगे सैटान कभी भी आपको इलवा कर लेगा किड़नप कर लेगा पहरन कर लेगा फिर आपको मुर्तद बना देगा बड़े बड़े फितने हिंदुस्तान में चल रहे हैं एक शकील बिन हनीज का फितना चल रहा है जो मसीषियत का दावा कर रहा है अकल कल अफिकमबक बहुत जल्द नुगूत का दावा भी कर ही बैठेगा मिर्जा कादियानी ने भी यही किया था आई और नौजवान पटना में पचासों नौजवान इससे मतासिर हो चोचों पटना सहर की बात कर रहा हूँ जदिद तालिम याफ़ा नौजवान गुम्रा हो रहे हैं इसलिए पांचवा मत बना वरना हलाक हो जाओगे अलमा को अलमा से आपको काटने का प्रोग्राम बन चुका है अब कैसे काटा जाए मेडिया वाले अलमा पर कीचर उचाल के दिखलाते है अलमा के कैरेक्टर में कीड़ा निकालते हैं दूसरे मजाहिद के पेशवा को नहीं देखते कि उनके कितने काले कर्टू थैं पूरी दास्तान भरी हुई है लेकिन अलमा पर गलती उजाम लगा करके अचमक चमक कर मटक मटक कर मेडिया वाले नमक मिरिच लगा कर चटपटी बना कर चटखारे ले ले कर उलमा की बुराई बयान करते हैं टीवी चाइनल वाले एंकर टीवी का एंकर हमारी सबीख को खराब कर रहे है आप बंबई चले जाएए रमज़ान में रमज़ान में बंबई चले जाएए रमज़ान के गिन में ये टोपी ये टोपी तीन मंजिला अडाही माशा लगा नमाज की निशानी लंबा कुरता एक दम मालुम हो के एक दम अभी अभी जन्न से उपस्थित हुए हैं अभी अभी तुस्दिफ लाहीं के पिता जी जन्नते में जौब करते हैं ऐसा लगेगा है हदरत जिबराईल फरेफ़ता हैं उपर ऐसा तकवा चेहरे से चपकेगा लेकिन ऐसे तकवा को लग जाए लगवा वो क्या करेगा रमज़ान के दिन में रोड किनारे छोला की दुकान दुकान के खड़ा जाए जाए हाँ भई छोला लाना को अरे फालूदा नहीं बनाया क्या वो भी एक पिलिट लाना खुले आम खाएगा सब को दिखा के ये मदारी दोपी सुनती लबास मालूम हो कि बड़े अल्लामत दहर है मौल्यमूल मलाइका मालूम हो रहे है अवो खुले आम खा रहा है अब बताईए आप लोग जो देखिये तका कहिए तुबा तुबा लाहौल बलाकुट फी मौलवी है हम तो है ये हैं बिग्रे हुले हुले देखिए मौली मलाना का कर्द कूत देखिए अरे रोदा नहीं रखना था चुरा के खाता खुले आम सरक किनारे खाता मैं आपको बतलाता हूँ कस्म रप जल जलाल की और अमलान के दिन में जारी टोपी वाला जो खुले आम खा रहा है सरक किनारे वो मौल भी नहीं ही, खबरदार खबरदार, वो मौल भी नहीं होता है, मैं आगे बढ़के कहता हूँ, कि वो मुसल्मान भी नहीं होता है, वो तो दुस्मनार इसलाम के एजेंट होते हैं, जो खुले आम खाते हैं, अब मुसलिम महले में खाते हैं, ताके मुसल्मान देख कर के बिदक जाएं अन्फरफ करने लगे लगे इस तरह प्लानी हो लगे चंद साल पहले की बात है दारो अलूम देवन के मुफ्ती हदरत मुफ्ती जफिर अब्दीन साहब रहम अकुला अले मेडिया वाले आये थे फत्वा लेने के लिए फत्वा लेने के लिए भेसे आये थे मुस्तफ्ती बन करके हदरत ने फत्वा दे दिया मेडिया वाले ने पांस सो रुपी गड़ी निकाल के दिया था कि हदरत ये मदरसे के लिए तो जाईए वहाँ एहत्माम में जाके रसीर्सिद क्टवाली-चेम यहां रसीद नहीं करती है वहाँ हदरत हमको नहीं देखा यहीं पे रसीद मंगवाली यह न हदरрत ने सोचा के चलो भई नया आदमी है रसीद मंगवाली यहां अरसीद काट करके दे दिया आउस के जेव में कैमरा है पुरा रिकारडिंग कर रहा उस मरदूद ने क्या क्या पैसा देबे वे तो देखला रहा अरसीद काट करके हवाले करते हुए इसको सीरे माधर समझ के hazard करीख रसीद थमाते हुए नहीं देखलाया अब पैसा जो हज़त के हाथ में दे रहा था यह देखला रहा कल हो लोके जो देखलाया बड़े बड़े उल्माएं किराम आउलियाएं किराम जो रात के सन्नाटे में जब सारी दुनिया सोती है अपने गरम गरम आसुमों का तोफ़ा रब अलमीन के दरबार में जो उल्मा भेजते हैं वो बद्रुगान दीन सुबा को धारे मार मार के रो रहे थे कि उम मदारिस उम मदारिस की शबी तराब हो गई ऐसा कैसे होता है वो एंकर मचक मचक के बोल रहा था ये देखो दारुन उम्देवन का मुफ़ी रिस्वत लेकर के फत्वा दे रहा है ये दखला है हाला के वो तो चंदा दे रहा था वो तो चंदा दे रहा था रिस्वत नहीं उल्मा धाड़े मार मार के रो रहे थे ये स्वी खराब की जा रही है किस करा से कुखलमा के किरदार में किरा निकालो गल्गल गल्गाम करा सी करे अच्छा एक फत्वा क्या देखलाया हापूर मदरसे की जानिब से उसी मेडिया वाले ने देखलाया था क्या कि मुफ्तियान किराम का फत्वा है कि डवल बेड बनवाना हराम है अगर बनवाना है तो सिंगल बेड बनवाओ बताईए पागले नहोगा कोई जो फत्वा देगा कोई मुष्दी ये फत्वा दे सकता है कि डवल बेड नहीं बनवाओ बनवाना है तो सिंगल बेड बस सिंगले बेड पर सो सकता है डवल बेड नहीं बताइए इतना भोड़ा भोड़ा फत्वा पागल जो होगा नराची का वो भी नहीं बोलेगा इस तरह के फत्वा को उच्छाला जा रहा है अवाज सब अफेस मुस में तो ऐसा ऐसा ग्रूप मौझूद है एक ग्रूप उसका नाम है अल्ला हुआ अकबर उसके एल्मिन को फून कीजिए तो वो मुसल्मान नहीं ग्रूप ग्रूप का नाम अल्ला हुआ अकबर कोई ग्रूप मिलेगा है आलस सलाह इदम ऐसा मालुम होगा कि मुत्वी परहेर गारों ने ये ग्रूप बनाया है वार्ज सबसे लोग जूडते हैं हाना के वो मुसल्मान ही नहीं है वो तो गेर मुसल्म है जो मुसल्मानों को बदनाम करने के लिए वो ग्रूप बनाया है इसलिए जादा वार्ज सबके चक्र में नौजवानों मत पड़ा करो तो कुन आलिमन आलिम बन जाओ और मुतालिमन या तालिब आलिम बन जाओ और मुस्तमियन या उलमा की बात सुनने वाले बन जाओ और मुहिबन या उलमा से महबत करने वाले बन जाओ लहादा उलमा से महबबत का तकादा है कि आप मदारिस से जूर के रहेंगे मदारसा से जूर के रहेंगे तो उलमा की महबबत बरकरार रहेगी बड़ा से बड़ा जज्जाल बड़ा से बड़ा फिकना परवर आपके इमान का साधा नहीं कर सकता कोई घलत बात आपको समझाएगा आप आप कहिएगा ठीक है मैं अपने मुफ्टी साथ से पूछ लेता हूँ फिर मैं आपको जवाब बूँगा बास, वो दुम दबा के चल जाएगा ने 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 अमर पस्टेम ने जहां कोई बोले ठीक है मैं अपने मुप्ति साथ से पुझले तब फॉल ये उसका आखरी इलाज है वो ठीकेगा नहीं दुम दबा के भाग जाएगा मेरे दोस्तों मदारिस से जुड़ के रहे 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 आज जो हिंदुस्तान में इसलाम की रम हो रहे हैं तारिस के हवाले से हिंदुस्तान और इस्वीन दोनों में बड़ी इस पीन में भी मुसल्मानों ने आट सो साल तक हकुमत की और हिंदुस्तान में भी मुसल्मानों ने आट सो साल हकुमत की और हिंदुस्तान में भी मुसल्मानों ने आट सो साल हकुमत की और हिंदुस्तान में भी मुसल्मानों ने आट सो साल हकुमत की और हिंदुस्तान में भ मदद किया था और हिंदुस्तान में भी अंग्रेजों से उल्माएं किराम जंग रड़ रहे थे तो तुर्की खिलाफ ने मदद मदद ये बात भी मिलती हो गई तीसरी बात सुन रहा है अप्रोग कि सुन हो रहा है पहली बात क्या बताया आज सुसाल इसलाम मुसल्मानों ने इस्पीन में भी हुकुमत किया अहिंदुस्तान में भी नमबर दो जब हिसाईयों ने इस्पीन पर हमला किया मुसल्मानों की हुकुमत खतम करना चाहा तो तुर्की खिलाफत ने मदद किया और हिंदुस्तान में भी मुसल्मान जब अंग्रेदों से जंग लग रहे थे तो तुर्की खिलाफ़त ने मदद किया जो बात मिल गए तीसरी बात इस पीन में भी मुसल्मानों से हुपूमत और इक्तिदार चीना है इसायों ने इस्पीन में मुलती जलती है और सुनिये फर्क क्या है दोनों में इस्पीन में और हिंदुस्तान में फर्क क्या है ये तीन बात तो बिल्गु कावन है जो यहां भी वहां भी लेकिन फर्क बतलाता हूँ जब तुर्की खिलाफत में इस्पीन में मदद इस्पीन की मदद की तो तुर्की खिलाफत ताकतवर थी ताकतवर होने की हालत में मदद किया था और हिंदुस्तान के मुसल्मानों की मदद जब तुर्की खिलाफत ने किया तो तुर्की खिलाफत खुद कमजोर हो जोई ह hypocr ai hindustan के मुझल मानों की मिदोच इाकि हिलंए ऐ कि अधिध के ख़स्वा ने कमजोरी की हालत में मदद मानों भी कमजोर होगे और इस पीन की मददोया के ख़स्वाम्त ने अपने अरूच के जमाने में जब अपने उरूज के जमाने में मदद किया तो मदद क्ता सिर्ववर ओगी ये फर्क हो लिए दूसरा फर्क व्लिमाए कराम तुज्जो दूसरा फर्क इस इती में मुसल्मानों से जो रुखो झाहए है यलाकाई ईसायों ने यलाकाई ईसायों ने और हिंदुस्तान में मुसल्मानों से हुकूमत चीना है सुपर पावर इसायों बरतानिया ने ये फर्क हो गया ऐसी सुरत में जब हिंदुस्तान पर हमला हुआ सुपर पावर का हिंदुस्तान पर हमला हुआ सुपर पावर का हिंदुस्तान में मदद किया तुर्की खिलाफत में कमजोरी की हालत में और इस्पीन में मदद किया ताकतवर होने की हालत में ऐसी सूरत में क्या होना चाहिए था होना ये चाहिए था कि इस्पीन में मुसल्मान बाकी रहते और हिंदुस्तान के मुसल्मानों को मिट जाना चाहिए था लेकिन अलहम्दलिल्ला मामला बराक्स हुआ हिंदुस्तान का मुसल्मान नहीं मिटा बाकी है और इंशालला कियामत तक बाकी रहेगा बोलिए इंशालला इसायों ने जोरदार हमला किया अंग्रेजों ने बहादुसा जफर की हुएमत को का तखता उलख दिया और उनको बंद कर दिया बर्मा में जाकर के अमोट के घच्च भी उतार दिया लेकिन हुएमत तो मुसल्मानों की खत्म हो गई लेकिन मुसल्मान खत्म नहीं होने बाकी हैं और कियामत बाकी रहेंगे इस्पीन के मुसल्मान मिट गए हिंदुस्तान के मुसल्मान बाकी रह गए ऐसा क्यों हुआ होना तो यह चाहिए था कि इस्पीन के मुसल्मान जिंदा रहते बाकी रहते हिंदुस्तान के मुसल्मान का नमों निशान निशान जाता लेकिन हम यहां उसी आनवान निशान के साथ बाकी हैं जो पहले थे पहले भी बाकी थे अभी भी हैं आइंदा भी रहेंगा इंशालला ऐसा क्यों आप लोग हिस्क्री पढ़ने वाले बताएए मेरे इस स्वाल का जवाब इनके मुसल्मान वेबस हिम्मत हार के बैट गए रहें लेकिन ہिन्दुस्तान पर अंग्रेजों का हमला हुआ तो यहां के मुसल्मान हिम्मत नहीं हारें बलके यहां के मुसल्मानों ने अपने खud को बाकी रहने के लिए नया रास्ता तलास किया क्या गाओं गाओं करिया करिया हर अलाके में मदर्सा काइम करूँ मदर्से का जाल भी चादो हर तरफ दारूलूलूम बेवबंग इसलिए काइम हुआ था अंग्रेदों से पंजा लेने के लिए इनक्रेखो का पन्जाम मरोरने के लिए हधरसे जेस और हभरत मुलाना हुषवÓ हिञंदी रहमतुलत लाले हदरत मुलाना रशिर अमंद Γंगोही रहमतुलत लाले ये सारे के सारे मुझाहिडी आजादी थे जो अंग्रेजों से लड़ने वाली फौज तैयार कर रहे थे दारू अलूम देवन में हमारे अकाविल देवन में क्या किया कि खुद को बाकी लखने के लिए इसलाम की बगा के लिए नया रास्ता तलास किया क्या ऐसा अधारा काइम करो जहां बैटरी प्रीचार्ज हो वो है मदरस अगर मदरसे और फिर बाद में मदरसे की देन है कि तबलीगी जमात को आद लाए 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 पुलिंग कर देता है कोई और आवाज आती है अजान की आवाज आती है तो अंदर दिल में गुल्गुदी पैदा होती है इसलाम जिन्दा है जिन्दा रहेगा ये मदरसा है तेरा मैकदा नहीं साकी यहां की खाक से इंसां बनाए जाए आप सबसे बड़ा इंजिनियर किसको मांते है जिसने हावरा को बनाया नहीं सबसे बड़ा इंजिनियर कौन जिसने ताज महल बनाया जिसने कुतु मिनार जिसने चार मिनार और लाल किला बनाया नहीं नहीं, मेरी नजर में, मेरी नजर में, सबसे बड़ा इंजिनियर वो है, जो एक जाहिन अंपढ़ इंसान को तालीम याफ़ा बना दे, इससे बड़ा इंजिनियर मेरी नजर में, कोई नहीं है, मदरसे में क्या होता है, यही तो होता है, कि अनपढ़ गवार आता है, कुछ न आता था और मदरसे में उसको इनसान बनाए जाता है वो या इनसान बनाने की फेक्टरी है ये चिमनी इंट का इंटा की चिमनी ने देखे हैं इंटा की चिमनी इंसान बनाने की चिमनी ने देखे ये ये मदरसा है ने ये का ना मैं जामिया तस्लिमिया और इस तरह के दिगर म प्लाउड रावर ञिरा में, बोकारों में, इनशन बनाने का प्लाउड कहा है? हर गाओं में इनसान बनाने का प्लाउड है, यह मदरसा है, तिरह में कादा नहीं साकी, यहां की खाक से इनसाजाऑ बनाए जागा, लेकिन अफसोस एक बात मैं कहूंगा आपको बुरी लगे तो लगे मौलाना अबुलकलाम आजाज रहमत अलाले ने कहा था कि दुनिया जतनी बड़ी है करोर गुना और बड़ी हो जाए दुनिया की अमर करोर गुना बरहा दी जाए दुनिया की अमर करोर गुना बरहा दी जाए दुनिया की अमर करोर गुना बरहा दी जाए दुनिया की अमबर एक मुसल्मानों का अपने अलमा के साथ बड़्गुमानी करना मुसल्मानों का अपने अलमा से बड़्गुमान होना बद्गुमानी करना ये खितम नहीं होता। सब बद्गुमानी करें। अर नम्बर दो हिंदु भाईयों की तंग नजड़ी उनके अंदर तंग नजड़ी हैं और हमारे अंदर अपने अलमा के साथ बद्गुमानी अच्छा पहन लिया जरा मोटा सायका चला लिया रहे है ये मुली साहब की कितनी तनका है मोटा सायका दूरा रहे है जरूर कही मोटा माल मारे हो मुली बेचाने बेचाने करद लेकर गहर बनाया हाँ जरूर दूनमबर रसीद रखे होगा ये हिंदुस्तान में हमारे दुष्मनों की बड़ी बड़ी तन्जीमे चल रही हैं करके देते हैं और हिसाब नहीं है इतना एकमाद है अपने गुरु पर इतना एकमाद है लेकिन आप दस रुपिया दीजिएगा मदर सामें तो बेचारे मौलवी को आमद खाच तहबीन या कर्द हिसाब देना पड़ता है दस रुपिया अगर दीजिएगा तो उसका हिसाब भागिया का है मौलवी खागिया अबो लोग लागों करोनों देकर भी हिसाब नहीं मंगए इतना एकमाद है लेकिन आज आज लोगों को उलमा से इतनी वद्विमानी है कि चंदा देना ने चांद चांदे है और कोई काम न ही मिला था कि उलमा की बुराई का ही होटलों में ब definitions करने की छालों है इक वाहा थाण अग就是說 नहीं में मिने puisquंपटना में पटना में पटना में त plantation function में जुमा की नामाद पthy तक़र बाता हूं अधरिर करता हूं था को लोग Gospel इस को छोड़करकर असत्वर्ण क्सट हम आते मेरे महला में जो इमाम है नहीं है उसको लूर नहीं है वतुआ है जैसे कुछ नहीं बोलने आता है लोग कैसे रख लिया आप कितनी चीत की गर्द है लगा अच्छा बेटा तुमको पाला परा है बस मैंने गी और बदला कैसा है आप नमास परते हैं दूर अभू आवनाज म Опरतल है बहुत है काहा परते है लगा ंवल के तुमको कोई इमाम पर पिछे आँ वही हमाम के पीछे जिसकी बुराई अभी कर रहे थे बोतला कर रहे थे एए शरम नहीं आती आपको उसम जा क्या आके हमारी तारिफ करेगा ता हम तोल जाएंगे खुस हो जाएंगे नहीं का आपको शरम नहीं आती जिस ठाली में खाता उसी में छेट करते हो उसी ठाली में पिशाब करते हो अजी नमाज में नियत बांते हो कहते हो क्या पीछे इस इमाम के अल्वा हुआ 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 लिहाद़ ऐसे लोगों को मैं बदाव दोहल कहना चाहा हूँ मैं पीछे पड़ाई से इमाम कि ऐसे कहना चाहा हूँ मेरे दोस्तों आज के सरियल मरियल दोर में गए गुसरे दोर में ये जो अलमा आपको मिल रहे हैं ना ये खनीमत है बाद को ये भी नहीं मिलेंगे तरस जाईएगा आपकी आउलाद को सकील से भी चौपती मिलेगा अभी तो आपको सकील जैसा मिल जा रहा है मिला जुला कि काम चला लेगा लेकिन आपकी औलाद को हमसे भी स्राव मिले गागा जो मिल रहा है लिए खनीमत समझेे ये जो समझेगा कि भूत का दूदा हुआ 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 ख़ुला खुल कीजी कि没事 आप मस्जिद का इमाम हिडियर अविरलियर को बनादी हमेरे मस्धिद का متولी रसूल आजा को बना दे एला दलागो लगो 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 कहिये मकन है नइ अजी जब इमाम रसूल आजा तो मुखधी सिद्धीक अक्पर थे अमर फारुप थे तो मुखधी उसमान तरी थे लेकिन आज मुक्तबी ऐसा है, जैसे को तैसा, आप किस रेंच के हैं, जैसा मुक्तबी रहेगा, उसी रेंच का ना अमाम मी रहेगा, अगर आप पो चाहिए एक नमबर रसुल आ जैसा अमाम, तो अबू बकर जैसा मुक्तबी बनके दिखलाईके, अगर अबुबकर जैसा अमाम चाहिए तो अमर फारुख जैसा मुक्तभी बन चाहिए हर चीज में गिरावच आई है तो हम लोगों में भी गिरावच है हम खुले आउम एतराफ कर रहे हैं कि हमारे अंदर जो तक्वा होना चाहिए वो नहीं है लेकिन क्या करें आपको तो हमी जैसा न मीलेगा आप जैसे लोगों को हमी जैसा मीलेगा हम से अच्छा आप से अच्छे लोगों को मीलेगा हम से अच्छा आप से अच्छे लोगों को मीलेगा बहर कैफ मैं अपनी बात को खतम करने से पहले पहले कुरान मुकदस के रोष पर मैं रोष ने डालना चाहता हूँ जिसकी दस्तारबंदी अभी होने वाली है क्या ही अच्छा होता कि वो बच्चे मेरी मिरी निगाहों के सामने होते कुरान मुकदस की आजमत मत्रत पर तक्रीरे आपने बहुत सुच चूचके आपने हुکुकِ قرآن साथ हुखुक मैं बेयान करता हूँ जल्दी जल्दी किनवा देता हूँ आप से जादा मुझे जल्दी है मुझे जाना है गारी पर करनी है जतना आप उक्ता रहे हैं ना उस से जादा मैं उक्ता रहा हूँ इसलिए ।ेंशल मत लीजेगा मैं जल्द से जल ख extrem करना चाता। अमते पुरान और तक्रीर तो बहुत सुरुए आएे हुब के कुरान कुरान का हक चा है हमारे उपर हर अद्मई अपना अपना रना रहा बाप कहता बेटा से मेरा हक अदा कर- बेटा कहता बाप से मेरा हक अदा कर- अमाम मुक्तदी को कहता है, मुक्तदी अमाम को कहता है, अमाम मुतवली को कहता है, पाबंदी कीजिए, किरायदार मकान मालिक को कहता है, पसलेटी दीजिए, मकान मालिक किरायदार को कहता है, किराया बढ़ाये, हर एक अपना अपना हक मांग रहा, लेकिन आह, एक किताब है, बहुत मजलुम किताब बड़ी आपा अजमत किताब वो किताब भी अपना हक मांग रही है कि ओ, मुझ पर इमान रखने वाले मुझ पर इमान रखने वाले मेरा हक दे दो अगर हमारा हक गोई नहीं देता है तो चाकते ए बैमनमा मेरा हक नहीं देगा बतावेंगे कियामत के दिन कियामत के दिन दामन पकड़ेंगे आई है है कुरान भी कह रहा है ओ मुझ पर इमान रखने वालो मेरा हक दे दो मेरा हक पर इमानी मत करो वरना कियामत के दिन हम बताएंगे आईए क्या हक है कुरान का याद कर लीजिए पहला हग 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 पहला पर आइद काashed हम कॉन कॉन सा हग hadder रहे हैं? हगा helping कॉन कॉन सा हगा वी मानि करके हम gay उ inveja है नमब एक क्रवान पाक की हक चानियत पर divisद्ध कीन हो याद कर लिए कुरान पाक की हक चानियत कम्तलब सची का उाइए कि कुरान का सारी दून्या मिन लुख डहतना, सो सiation, automatically बने खुर्थ, सारी दुन्या मिन करके कह दें कि रुणा ये कानून ठीक नहीं ये ये तीन तलाग का कानून ठीक नहीं है नचला हुआ है अजगल परदे का कानून ठीक नहीं है अरे दुन्या कहां से कहां चली गई अई मुलबी मुलाना कहता है कि निकाब पहना हो हम अपनी बेटी को निकाब पहना वेंगे तो मेडिकल की तैयारी कैसे करेगी एमे पास कैसे होगी बेटा न एमे न अमे कहीं से नहीं रहेगी कुरान का कानून कसम खुदा की क्यामत तक के लिए है दुनिया बदल जाए कुरान पाक के कानून में जर्रा भराबर तबदीली नहीं आसाथी सौ फीसद यकीन गचीन गचीन दुनिया वालों में पहले सिंगल रोड बनाया था पहले सिंगल रोड दुनिया वालों ने पहली जरूरत के अत्वार से धाचा त्यार किया लेकिन बाद में डेवलप किया लोगों की आबादी बढ़ी गारी बढ़ी तो अब वो तंग हो गया तो बारहाना पड़ गया पांच साल का बच्चा है उसके लिए कुर्टा पजामा आपने सिलवाया पांच साल के बच्चा के लिए कुर्टा पजामा सिलवाया अब वो बच्चा पचीस साल का हो गया बढ़ते बढ़ते तो वो पांच साल की उमर में जो सिलवाय से वो छोटा हो जागा उपह नहीं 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 नह सरक सिंगल को डवल डवल को फॉर्लल करना पड़ गया लेकिन अल्ला का कानून हमेशा हमेशा की जरूरत को सामने रख करके क्यार जाए ये इटोमेटिक कानून है दुनिया लाख डवलट कर जाए हर जमाने में ये कानून फिता जाए दुनिया वाले ऐसी सरक बना सकते हैं कि जैसे जैसे गारी बढ़ती जाये रोड बूट बढ़ता चला जाए दुनिया वालों के बस में नहीं है लेकिन अल्ला हरू जो आलमुल गेव है आइंदा क्या क्या डेवलेबलेंट होगा क्या क्या चेंडिंग आएगी रहन सहन में जरूरतों में क्या क्या परिवर्तन होने वाला है सारी चीजें अल्ला के सामने है तो आइंदा आइंदा की बातों को भी सामने रख करके اللہ نے قانون हमیشہ के लिए बना दिया ये قانون हमیشہ उचाहेगा परदा का कानून 14-00 साल पहले मुनासिब था तो अभी भी मुनासिब है असुब ही ग्यामत तक मुनासिब ही रहेगा ये कानून चाहे जाहे दुनिया लाग डिबलब बदल रहे सही ये सौफिसत यकीन लखिए आप इसकूल कॉलेज में पढ़ते हो आपको सुकू को सुभात में मुझतला किया जाएगा आपका एमान इतना मजबूत होना चाहिए कि कुरान पात के क्रानून पर जर्रा बराबर भी अंगुस्त नमाई हम बरदास्त नहीं कर सको एक वाका सैंक que pün तकरीबं साठे साथ किलो मिटर है साथ सो साथ किलो मिटर और चार सो Wade तकरीबं होगे- साथ साथ किलो मिटर उव पूल पे जाम बहुत रगता है एक बार मैं भी जाम बहुत फसा हुआ था बगल में एक नौजवान गेर मुस्ली खिर्की के पास सुन रहे हैं लग रहा है कि आप लोग अपता चुके हैं ना तो हमारे पास दूसरा कियर भी है आपको जगा ले हैं अभी हम उसे पुड़िया छोड़े नहीं है वो गेर मुस्ली मेरे बगल में नौजवान अब मैं इधर बाइचा था जब पानी के सामने गारी आई आई न तो अपने जेव से कुस्कुरा पैसा निका ला गंगा जी को दान किया देखें आप वो ऐसे करते कभी अरे मुकामा पुल पे न देखें लिका तरेन गुदरते जढ़ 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 पैसे की आवाद आमे लगती तो नौजवान ने जेम में से पैसा निका ला पानी में फिक दिया गोया गंगा जी को दान किया अब मैं था बगल में अब बोने वाला आदमी बरदास्ट कैसे हो मैंने सवाल कर दिया ऐसा सवाल था कि बड़ा से बड़ा फलसफी, बड़ा से बड़ा साइंटिस, बड़ा से बड़ा बुकरात भी इसका सही जवाब नहीं दे सकता मैंने जो सवाल किया था, मैंने का श्रीमान एक बात माच है, कहां बिल्कुल कुछी है यह जो पैसा आपने पानी में फिक दिया, यह पैसा किसी खरीब को दे लिए होती है, तो उसका भाला हो जाता है यह पानी में फिक के क्या मिदा था, वो तो पैसा तो बरबाद लिए है बोले इसका सही जवाब कोई दे सकता है बिल्कुल चुपता हुआ सवाल था कि पानी में पैसा बरबाद गिया वो पैसे किसी गरीब पर दे दिये होते हैं उसका भला होता है लेकिन उस नौजवान ने मुझे चुप कर दिया जबके मौल भी जल्दी चुप नहीं होता है मैंने मुनादरे का भी फंसी खा मैंने मुनादरे का भी फंसी खा है लेकिन मुझे उसने चुप कर दिया जी मैंने जो कहा कि ये पानी में ये पैसा प्थे दिया तक क्या हुआ किसी गरीब को देदी होते हो यह भला होला उस नوجवान ने जो कहा मुझे आज तक वो बात याद है कहा मुली साहिब मुली साहिब हमारे पंडी जी ने कहा है कि गंगा जी को दान करना चाहिए हम गंगा जी को दान करेंगे और आगे हम कुछ नहीं सुनना चाहते है जब कुछ सुनना चाहते है जब कुछ सुनना चाहते है हमारे पंडी जी ने कहा है कि गंगा जी को दान करना चाहिए हम गंगा जी को दान करेंगे और आगे कुछ नहीं सुनना चाहते है या ला या ला कितना पक्ता था वो कितना पक देखे, गंगा जी को दान करना चाहिए, ये हमारे धर्म का कानून है, तबज़ो तबज़ो, वो क्या समझा है, कि गंगा जी को दान करना चाहिए, ये हमारे धर्म का कानून है, इस कानून के खिलाफ हम कुछ नहीं सुनना चाहते, एकास, एकास, कि हमारा नوجवान भी, अगर इसलाम पर कोई इतराज करता कि तुम अपनी बहन को निकाब क्यों पहनवाते हो तुम अपनी बीबी को निकाब क्यों पहनवाते हो तो कह देते सुनो हमारे कुरान में लिखा है कि परदा करवाना चाहिए हम निकाब पहनाएंगे और आगे कुछ भी सुना चाहता कास कि हमारा नौजवान बन ऐसा पका किदा है ऐसा पका इमान है इमा कुरान की सच्चाई पर सौफी सद्यकीन सारी दिम्या मिल करके एक तरफ हो जाए लेकिन आप तने तनहां कहो कि तोहीद तो ये है हसर मैं कह दे तोहीद तो ये है कहद खुदा हसर मैं कह दे ये बंद दौय लेम से खफाव मेरे ले है सारी दुए नार्या हो जाए हम नहीं चलने जा событи ने फॉरान का कानून है कि शादी में खर्चा कौन करेगा भीता बैटा games करेंगा वाली मा कुन खिलाएगा महर कुन देगा महर कुन देगा बेटा वाला कहीं खुरान हदिस में नहीं लिखा है कि बेटी वाला भी महर देगा बेटा वाला का महर उधार है बेटी वाले से महर नहीं ले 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 साधी के पहले ही ले एकास कि ये नौजवान कहता कि हम बेटी वाले की एक तोड़ी नहीं लेना चाहते क्युंकि खुरान और। एस सामने में ख्यामी मत लगाए जिस्व थोड़ी दिर बर्दास्त कर लीजिए लड़का दुल्हा का बानोई कहता है कि बेंड पार्टी नहीं आएगा तो हम नहीं साधी में सरीक होंगे एक लुटा साला है हम तो हम से जस्र मनाएंगे है है मत आउतूं अलह मत आउतूं अलहमुल्दी तोहीद तो ये है कि खुदा हश्ड्म में कहदें ये बंदा दौा आलम से खफा temos लिए है सारी दुम्या नाराज हो जाए हम एक को मनाने के लिए सब को नाराज करने के लिए प्याद तो मेरे दोस्तों कुरान पाक की सच्चाई पर सौफी सब यकीन रखिए कि कुरान का कानून हर जमाने के लिए है दूसरा हक हुआ दूसरा हक पाक की सही तिलावत सीखिना तिलावत नहीं सही तिलावत सही तिलावत पहां सिखा जाता है मदर सामी आप लोग जो तिलावत करते हुआ है कुरान का कचुमर निकाल दिया माना बदल गया अहम्दलाह रब्लावालमीन आप लोब पर अप लुड़्ाव्भा रब्लावालमीन अल्हम्दो छोटी हासे रब्लावालमीन अलिव से हम्जा से माने का फर्रक मतला हूँ अल्हम्दूल्ल्ल्ही रभ् आलमीन सारी तारीफे उस आलाह के लिए है जो सारे यहां का परवर्दिगार है या रही है लेकिन आप लूगे पड़ते हैं अल्हम्दूल्ल्ही रभ् आलमीन इसका माना बताएं तमाम फटे पुराने कपड़े अलहम छोटी हासे तमाम चितरा गुदरा अलहम दमाने तमाम तारीफ और अलहम दमाने तमाम चितरा गुदरा अरब आलमीन आलमीन माने सारा जहां और आलमीन माने तकलिफ पहुचाने वाला तो माना हुआ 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 ह तो अच्छी तिलावत वला इमाम तो में उतना मैं न सकेंगे, पांचे सो में काम चलाएंगे, तो वही होगा, वही होगा, जो मैंने पप्रावल में भी कहा था, पांस तारीक को, ये तो मुद्धिन साहब थे, बेचारे मर्यल सर्यल आवाज में आजान दे, अल्लोहु अग् 500 रुपएं म मौहम्द रफी की आवाज में आदाम दें, तरह रखादिए का पांस साए, अजाज में मौहम्द रफी की आवाज में, तो मेरे दोस्त अल्हम्दु लिल्लुह का का माना, अल्हम्द लिल्लाआ का दों देखे, मौना का पह इसलאן सहीद लावत सिखी आगे, मैं मदर्सा के जिम्नेदारों से दर्खास करना चाहता हूँ कि हफ़ते में एक दिन तालीम बालगां तालीम बालगां के लिए आप वक्त दीजी जो बड़े पुराने लोग बुरे लोग अपना पुरान ठीक करना चाह चाह आवे कालिसा पढ़ाएंगे अगर ये नो पढ़ावे तो मेरा नमबर नोट कीजे हमको फुन की जिसे जरूर रख गए आपको हमारे दादा ने बुरहापे में पुरान सीखा है हमारे दादा ने बुरहापे में पुरान सीखा है हमारी बेटी अपनी मां का पुरान ठीक करा रही है मेरी बेटी मां का कुरान ठीक कर रही ए दादा लोग कुरान को ठीक करने की जरूरत है अगर पोता से भी सिखना पड़े पोता के सामने भी बैठ गाई ये कि आउ पोता कुरा सा चकलेट देते हैं कुरा सा कुरान हम ठीक करा दो आप मदरसे में आई आई खुरान ठीक करा आई सही तलावत वरना तलावत में थनी भासे में कीजिएगा माना उल्जा पड़ता हो जाएगा एक मिसाल जिया ना भी अलहम्दु आप लगा वाली एक और मिसाल दिखे अल्लाहुमस सल्याला मुहम्मद क्या माना एल्लाहुमस सल्याला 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 पे रहमते नाजिल फर्मा ये ठीक है दुरूद जो पढ़ते हैं नमाज में अल्लाहुमस सल्याला मुहम्मद एल्लाहुमस सल्याला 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 पे रहमते नाजिल फर्मा लेकिन आप लो कैसे पढ़ते तलवार चला यह कुफरिया कलवा होगी नहीं होगी है अपने नभी पर तलवार चला चला कितना पेकार माना हो रहा है जिख नहीं कर सकते आप एक और में दिल हिर दे इकलब कलब मने कुटा आप कलब को कलब गुल गुल दे इसके मनने कुटा है इतनी तब्दली माने में आ जाती है इसलिए मेरे लोग्त कुरान की चैशी सही तेलावत आएए हदे में आधा गॉंटा सही आप मदरसे में वक yeni आगर कुरान ठीक करते-करते आपका इंतकाल हो गया और फिर भी ठीक नहीं हो पाया तो कल कियामत के दिन इंसा अल्गा आपका सुमार्कारियों में हो जाया। क्यों ? कोशिश करते हुए मरा है हजी हज के सफर पे निकल गया हज के सफर पे निकल गया अभी हज मकमल नहीं हुआ था इंतकाद हो लिया वो तो आल्ला तो उसको हाजियों में सुमार कर देगा उसी तरह से सीखते सीखते आप मर गए तो गोया कारियों में आपके सुरूँदी से करना तीसरा हक थोरा ही सही रोजी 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 र मैंने का भाई भाई बरेड और मक्षन लेना था भाई हमको बरेड दे दिए बड़ी जल्दी में है उँ अशनान करके लगवटी बांगे हाथ में अगर्बती लेकर के लचिमी जी की पूजा हो रही है क्या देखें सुबसब देखें गए उँ तराज उँ बच्खरा लगवटी उसे से कर रहा है हम करें भाई भाई बाद में पूजा पाट कर लिजेगा हमको दे दीजे ना हमको जल्दी उत्व पूजा की नियत माने हुआ है उत्व पूजा की नियत माने हुआ है कोई तवज़ नहीं दिया दस मिनट हम को खड़ा करा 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 दस मिनट बाद हम अली साथ क्या लेना है गोया अब तक वो सुना भी नहीं अब तक वो सुना भी नहीं कि क्या चाहिए जब पूजा पाट कर लिया तब कहता है कि क्या चाहिए यहीं पे एक सबक हमको मिला देखिए कितना यखीन है उसको कि लच्वी जी की पूजा नहीं करेंगे तो हमारी बोहनी ठीड नहीं रहेंगे हमारा जतरत ठीड नहीं रहेंगे एकाश एकाश कि ये मुसल्मान भी सुबा सो मेरे नमाज पुछता तिलावत करके काम पे निकलता ये सोच कर कि अल्ला को याद करते नहीं जाएंगे तो हमारा जतरत ठीड नहीं रहें हम कैसे समझाया है किस तरह समझाया एक गैर मुसल्म के दुकान पर गया मैं समान लिया एक हाथ मेरे जोला था बाएं हाथ से रुपिया निकल के दिल के दिल ए मुली साब दाहिने हाथ से दीजिए हमको बोला दाहिने हाथ से दीजिए हौरन मैं मुझको मैं मतनब्ब हुआ हुआ देखिए देखिए दाहिन हाथ से हमारे घर के चीज़ है मुफ्ति को लुकमा दे रहा है गारे दियान दियान एक हथ मेरा बिजी था एक हथ मेरा बीजी था जो दोना को जमीन पर रखना पड़ता सोचा कर्या कि नहीं है पटनावाले पुल पर एक गहर मुस्मिम पड़ोफीसर जामियाती बिया का पॉफीसर मेरे पास था का मुली भी साजकबाद कहें अंजवान है। महिलाओं की ओरिस अंचा लगता है। करने मौड़ेशा लेकिन है। इस्टाइल वाल लेकार्स तेरे नाम का। बाल भी तेरे नाम का सलवार भी तेरे नाम का कहा जा रहा है नौजवान कहा जा रहा है नौजवान एक नौजवान मेरे सामने से नमाज परा था अगले वाले सीट अब मैं पीछे सीट पर था जब नौजवान सजदे में गया तो मैंने का ला हौल वला कुछ तो जो ही वो सजदे में गया समझे पहले जامने में बिस्कुर चलता हूँ अब भी बी चलता हूँगा नहीं पुप्प्प्प्प्प्प्प्प्प वाला सिस्टर, वी खुला फ़िश्टी छुपा नमाज में, अल्ला के घर में, नंगा होके नमाज कर शुथ जिंस ऐसा है कि वो उन पर जाही नो सकता चाहा तब नौजवाने उचे लिए कहा कि मुफ्तिता इसका स्पेस कम डाला गया है यह उपर जाएगा ही नहीं इसका स्पेस ही कम जाएगा उपर किजिएगा तो आदिमिये उचे गया उपर नहीं गया वो बस पेरू तक रहेगा उसके उपर पर चाने का सिस्टम ही नहीं रखा गागए जी अल्लh के घर में भी नंगा होगा नमाओ वह इतना न्हींच पहन रहा है आई यह उपर वोला सॉच सॉच Camp जब सजड़े में जाएगा ते यह उपर तन गएगा आद नीचे वाला और नीचे सरक गया अब बीच मीच बीच की सुरते हाल क्या होई वो भी अल्ला के घर में और नमाज की हाल चाल हो कहां जा रहे हो लोगा अरे कहां जा रहे हो अगर जिम्स पहने हो तो नमाज पढ़नी हो तो कूरता चाल लो कुर्टाढल परदा हो जाएगए तो मेरे दोस्तो पहले हक पुरान पाकी सचाई पर सो水 सद्याकीन नमब दो पुरान पाकी सही तलावत सीफिना नमब तीन पुरान पाकी तलावत पाबंदी से करना नौजवान वह लंता है खतम तरवी के दिन हापीजाय, कलम फुक दीजिए, कल से एक्जाम है, मैं कहता हूँ, बेटा, हम कलम फुक देंगे, तो तुम आल इंडिया इस्टूट कर जाओगे, आमिर सुभानी के तरह, यह कलम फुकने से नहीं होगा, तुमने अपनी मेमूरी में एजल्ट पिक्चर से बकर रखा, तुम अपने जहन की मेमूरी से गंदी गंदी फिल्मों को डिलिट करो, मेमूरी पहले खाली करो, तब जाकर के किताब की बाते तुम्हारे जहन रहाएगी, कलम फुक देने से कुछ नहीं होने वाला है, कहता है कि हजब लग जाए दौा करने, सब कुछ का ठीका मुल्मिय लि आओ आओ, प्यारे आओ के दरे दौलत पर पहुचो, रिज्ग की तंगी का इलाज ले लो, या प्यारे आओ फरमाते हैं, जो रोधाना शाम को सुरा वाकिया कि उतलावत करेगा, अल्ला उसके रिज्ग से संगी को उतलेगा, सुरा वाकिया कितने सफ़े का तीम सफ़ा, मै मदर्से के जिम्मेदार से लिए कहना चाहता है, रोधाना मगरिब की हमाद के बाद तमाम तलबा रसासा, सुरा वाकिया जरूर पढ़िया, इसका करिश्मा एक हप्ते में देखें, दाहर लो, मैमाते सरिया, चार सो सुपर बच्चे पढ़ते हैं, दोरे हदिश तक तालीम कुछ पहले इतनी तंगी थी, तिन तिन महीने की तनखार हुग जा रही थी हमों के, रासन वाले का पांच पांच लाक हो जाता था, रासन की दुकान वाला धंधी देता था, ए मुलिसा पैसा दीजे ने तो बंद कर देंगे, बंद कितना उधार देंगे हम, ए भाई, बस साबान आरा, राम राम में चंदा होगा था, उनको मिल जाएगा, बंद मत करो भाई, बेचारे मेहमान लोगे है, उधार लेना परता था, जब से सुरा वाकिया की तिलावत सुरू हुई, तमाम मदार्स की जिम्मेदार, लुमाए किराम सभी मेरी दर्खास था, जब से सु सामान नकद खरिदा जाता है, उधार में, सारा सामान नकद खरिदा जाता है, एनो जवानों, सुरा वाकिया की तिलावत पाबंदी से रोदाना करो, रिज्ग की तंगी खतम हो जाएगी, इसका ये मतलब नहीं के फौरण अनिल अम्बानी, आम्मकीस अम्बानी बन जी अल्ला का वादा है, सुरा वाकिया की तिलावत पाबंदी, आप करके तो देखें, आपके पीछे दुस्मन पड़ा हुआ है, सुरा यासीन की तिलावत तरके निकल जाओ, दुस्मन के बगल से गुदरोगे, वो नहीं देख़एगा, आप तरकी कर रहे हो, आप तरकी क कर रहा है, आप सुरा और, कुल आओद विर्बिल फलक, कुल आओद विर्बिल नास, हर नमाज के बढ़ लो, बड़ा से बड़ा जादुगर, बड़ा से बड़ा क्रिमनल, पापी, महापापी, लाख बुरी नजर, घसा, घसा के देखेंगा, आप पर असल नहीं है, कर के कुरान को देने के लिए बेताब है, लेने वाला के लिए, तो मेरे दोस्त, कुरान पाक की तिलावत पाबंदी से थोड़ा ही सही, रोज दिये, दिमाग तेज होता है, दिमाग तेज होता है, कुरान की तिलावत पाबंदी से, जो कुरान की तिलावत पाबंदी से करेगा, उसका brain हेमरец नहीं होता है। जहन उसका पिजा जाता है गुषम तेज हो जाता है। हमारा एक शागिर्द हाफिज होकर के आइटी आई में अडिमिशन लिया। उसका साती लोग के लोगहां साइटे है। मुलबी आया है आईटी आई करने के लिए। मुल्वी आया है आईटी आई करने लेकिन जब इम्तहान हुआ सालाना एक्जाम हुआ तो ये लड़का सबसे आगे मिकल गया जो हाफिज कुरान था जी हाफिज होने के बाद उसके जहन की मेमूरी बढ़ जाती है इसलिए मेरे दोस्त कुरान की सचाई पर सौफी सद यकीन नमबर दो कुरान पाक की सही तलावत सीखना नमबर तीन कुरान पाक की तलावत पावंदी से करना नमबर चार कुरान पाक के माणी को समझना माना समझ के पढ़ने की कोशिश कीजिए आप चाहेंगे तो अरबी लैंग्विज भी सिख सकते हैं अरबी गिरामर पढ़े हो अरबी गिरामर सिखना बहुत आसान है हर गाओं में उल्माए किराम सिखने वाले मुझूद है अरबी गिरामर सिखने है ये चौता हक हुआ पांचवा हक ये है कि कुरानि पाक के अहकाम पर अमल करना कुरान के जो गानुन र का हुआ है उन गावानिन पर अमल किजिए पौचवा हक हुआ और च्छटा हक है कि कुरानि पाक की बेहुर्मती से बचना आज के गmat Гुजर के दौर में भी अग्ध बचिसकि इतला है मैंने जाहिल गवार को देखा कि रोड़ पर अल्ली बातासा वाला काईदा बुग्दादी का उपर वाला सफ़ा पड़ा मिलता है जाहिल गवार है बेचारा उसको उठा लेता है चुम लेता है कहीं उचाई पे खोज़ ले कुन बेहुदा देखिए है कुरान हदीस की बाता है यह अल्ली के खोज़ आए इहतराम की आज गज़रे दौर में भी अलहम्दुल्ह कुरान का कुछने कुछ इहतराम है दार उल्फा इमारत शर्या में मिया बीवी का मामला पहुंचा बीवी कह रही थी बीवी बोल रही कि तीन तलाक लाग दिया अस्वाहर बोल रहा चा कि एक भी तलाक नहीं दिया जूट बोल रही है हदरत मुलाना मुद्धी जुनेश साहब दामत परकात हुं दार उल्लिफा मुजूद सोहर से कहा कि जाओ वजू करके आओ जाओ वजू करके आओ वजू करके आओ बैठा आस्तिन समित रहा है हमारे एक साहथी बना इसलाम साब इसलाम साब बैठा उटा ये तो परसे बैठा उटर वाके सुनो ये जान्डर कहा है खुरान सी फैन तुम बोलते हो कि एक भी तलाक नहीं दिया जाओ कि हमने एक भी तलाक नहीं दिया अगर तुम जुटी कसम खाओगे ये कुरान की वो मार पड़ेगी ये कहीं भीक नहीं मिलेगी मुझ देखाने के लाइका ही रहोगे जलो कुरान हाथ मेरे के कसम खाओ अब वाजी अरे का हुआ उठाता है कि नहीं कुरान रहे उठाओ क्या कि बॉल कि अगर안 आजेरृ आजीब चाहिए मनाना साहिव दिये दे तलाक थलाक जुट काय के लिदे बोझेगे दिये तला अरी हमारे हिससाती बात आइए हम तलाक लेवे ने किया तक किसे मान लें हम तलाक बेवे ने किया अजब कुरान उठाने की बात आई तक किसे मान लिए का कहे मौलाना साहिब हम सोची काला पहार को कौन उठाएगा हमरा रोआ रोआ कांप गिया हिम्मत नहीं हुई कि कुरान हाथ में लेकर के जूपी कसम काएं एक जाहिल था भी दालुफ़ा में खुरान हाथ में दिया जाता है तो फौरान वो सच अगल देता है ये क्यों है खुरान की आजमत दिल में पुछ है तबी तबी ये तो एक पहलू है लहाँने खुछ है लेकिन आप दूसरा पहलू ने जिए दूसरा पहलू मुझे माज़ कर दिया जाए खुरान का एक तरफ एहतराम करते हैं तो हम खुरान की बेहर्मती भी करते हैं मुसल्मान की दो कान है मुसल्मान की दो कान है उसी दोकान में सुरह यासीन, सुरह ताहा, सुरह मुझमिन, सुरह मुझसिर का लगा हुआ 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 हु कुर्सी सूरा यासिर्शुर रह्मान रहा कि नहीं एक साथ हम लेके गए ज़रा आयतर कुर्सी में यहां से वहां पका बड़ा सा काहे भई भाई सुने हैं कि यस मकान के सामने लिखा रहता है तो चोर अंदर नहीं जाता है अच्छा, मैं गिया, लिख दिया खाने का जब टाइम हुआ ना दसखान के खा रहे रहे थे गाना बजाने वाला देख रखा वा थे टेप रिकॉर्ड बटन पे हाथ रख रख गया मुथ्व्टी साथ गाना से इलर्जी नहीं नहीं ना चालू कर रहे का बोलता है हम को कि गाने से गाना से अलरजी नहीं नहीं है गाना चालू कर रहे है अरी तिनी यानि प्रियक्र चाहता है कि हम भी प्रियक्र बना दे मैंने फॉरन लुक्मा रोका ए सहाब ये बाहर आयतर कुरसी क्यों लिख वाया बरकत के लिए बाहर बरकत और अंदर गंदी हरकत अरे बाहर आयतर कुरसी लिख वाया बाहर से चोर नहीं आयागा लेकिन अंदर जो चोर सैसान है ये जो उधम मचाएगा उसका क्या इलाज होगा ये गुरान की बेहुर्मती है कि इसलिए मेरे दोस्त मैं देखता हूँ मैं देखता हूँ गैर मुस्लिमों को हमने हिंदू भाईयों को देखा बार बार देखा मस्जिद के पास से गुजर रहे हैं ऐसे कर दो मंदर के पास से गुजर रहे हैं तो भी अब मस्जिद के पास से गुजर रहे हैं लेकिं इस आखने ये भी देखा, इस आखने मुसलिम नौजवान को देखा, जेब में मुबाइल, कान में तार, गाना बज रहा है, मस्जद के पास से बुद्रा बंद नहीं कि, गैर मस्जद का इहत्राम करें, और ये मुसलमान मस्जिब का हितराम नहीं कितना गिया करें, किस को गिया करें कौन कौन सी बात बताएं बस एक आखरी हक्मत लाता हूँ पहला अक्मत रहा या पुर्स पाक की सचाईपर सो फीस यकीन नमबर दू पुर्स पाक की सही तलावत सीखना 3. वुरानि पाक की तिलावतमाब्दी से करना 4. वुरानि पाक के आकान कर आमल करना 5. वुरानि पाक के मानी को समझना 6. और नमब चाथ पुरानि पाक कीže समझना 6. और 10. और 10. त खुरानि पाक को प्योती ओना नशर औशाद, क्यामत हम कुरान सीक्वे हैं, अगले को सिखाएंकि क्यांगे, अगर आप पढ़ना नहीं जाते हैं जहाँ कुरान पढ़ाया जाता है, वहाँ माली मुझत, आप मज़से के जिम्मेदार को कहिए, मुनना साहिब, एक हाफिज हम बनाना चाहते हैं अपने खर् हर महीने हम सास उसा देंगे एक हाफिझ अपने वालदेशन के नम पर चलता फिलता कौराँ पर जब तक तिलावत करेगा उगले को शिखाएगा आपके पुस्त पुस्त को नेकियों की पैकिट बन-बन के पहुचती रहेगी तरिफ वह तो कितना खुरुब सूरत तरीका है कि थान कि तैञीक है तरिफ अनिशन से साथ में आप ह मैयुता ले ले रहे हैं एक तावीज ले ले लिए मैं चलता हूँ हुआ अब एक मकवह कहां से लें एक डबा रखिए और देखा गर दें पाबंदी से आप डाली एचाहे हैं बीवी को कह dettaगे हैं उसमें डाली, महीने में जितना हो जाए, निकाल के दे लिए गिसमें, यह तो आसान है, नहीं है, अरे दो दो रुपिया डाला तो साथ रुपिया हो जाएगा, अब पांच पांच रुपिया डाला तो देर दो रुपिया हो जाएगा, वो रकम जो है मदर से, कितनी आसानी से, आपक रखम से एक बच्चा हाफिवे कुरान हो जाएगा, कुरान पाक के नश्र इसाथ में आपका भी हिस्सा लग जाएगा, बस भई मैं अब रहुस्त होता हूँ, अल्ला ताला से दौा फरमाईए, अल्ला ताला मुझे भी, आपको भी, अमल तौफिक अता फरमाएए, आमीन आमीन, वा आखिरु दावाना ल्हम्दुल्ल्ह रब्ला आदिम